प्यारे विद्यार्थियों, नमस्कार। आशा करती हूँ कि आप सब तंदुरुस्त होंगे तथा पढ़ाई के प्रति आप सबका उत्साह कायम होगा। आज हम आठवीं कक्षा के विज्ञान का अध्याय किशोर अवस्था की ओर पढ़ेंगे। बच्चों, सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि आप क्या कुछ जानते हैं। जंतु किस प्रकार जनन करते हैं? मनुष्य एवं बहुत से अन्य जंतु एक निश्चित आयु तक आने के बाद ही जनन कर सकते हैं। मनुष्य एक निश्चित आयु तक आने के बाद ही क्यों जनन करते हैं? बच्चों, अब हम यह देखेंगे कि हम आज क्या सीखेंगे। किशोरावस्था एवं यौवनारंभ, किशोरावस्था का प्रारंभ, यौवनारंभ में होने वाले परिवर्तन, गौण लैंगिक लक्षण, जनन प्रकार्य प्रारंभ करने में हार्मोन की भूमिका, मानव में जनन काल की अवधि, संतति का लिंग निर्धारण किस प्रकार होता है, लिंग हार्मोन के अतिरिक्त अन्य हार्मोन, कीट एवं मेंढक में जीवन चक्र पूर्ण करने में हार्मोन का योगदान, जननात्मक स्वास्थ्य। बच्चों, क्या आपको पता है कि किशोरावस्था किसे कहते हैं? बच्चों, वृद्धि एक प्राकृतिक प्रक्रम है। जीवन काल की वह अवधि जब शरीर में ऐसे परिवर्तन होते हैं जिसके परिणाम स्वरूप परिपक्वता आती है, किशोरावस्था कहलाती है। किशोरावस्था का प्रारंभ कब होता है? किशोरावस्था लगभग 11 वर्ष की आयु से प्रारंभ होकर 18 अथवा 19 वर्ष की आयु तक रहती है। यह अवधि क्योंकि अंग्रेजी के टीन्स तक होती है, किशोरों को टीनेजर्स भी कहा जाता है। यौवन आरंभ में होने वाले परिवर्तन। जीवन काल की वह अवस्था जब शरीर में ऐसे परिवर्तन होते हैं जिसके परिणाम स्वरूप जनन क्षमता आती है और यह किशोर अवस्था कहलाती है। लड़कियों में किशोर अवस्था का आरंभ 10 से 11 साल की उम्र में हो जाता है। इसका पता कुछ लक्षणों द्वारा लगता है, जैसे लड़कियों में कमर के नीचे का भाग चौड़ा हो जाना, स्तन के आकार में वृद्धि, लंबाई में वृद्धि, अंडर आर्म और प्यूबिक क्षेत्र में बालों का उगना, मासिक चक्र का शुरू होना। लड़कों में किशोर अवस्था लड़कियों से एक या दो साल बाद शुरू होती है, अर्थात 12-13 साल की उम्र में।
लड़कों में भी कुछ परिवर्तन आते हैं, जैसे लंबाई में वृद्धि, आवाज़ में बदलाव, चेहरे पर बाल उगना, छाती और प्यूबिक क्षेत्र में बालों का उगना, टेस्टोस्टेरोन के स्रावण का प्रारंभ होना, किशोर अवस्था में पसीना और तैल ग्रंथियों का स्राव बढ़ जाता है, जिस कारण कुछ व्यक्तियों के चेहरे के ऊपर कील मुहासे और फुंसियाँ हो जाती हैं। इसके साथ ही किशोरों का मानसिक, बौद्धिक और संवेदनात्मक विकास भी होता है। गौण लैंगिक लक्षण। गौण लैंगिक लक्षण किसे कहते हैं? वह लक्षण जो लड़कियों को लड़कों से अलग पहचान देते हैं, उन्हें गौण लैंगिक लक्षण कहा जाता है। लक्षण: लड़कों के चेहरे पर बाल उगना अर्थात दाढ़ी मूछ आने लगती है। लड़कियों में स्तनों का विकास होने लगता है। लड़कों एवं लड़कियों दोनों में ही बगल अथवा प्यूबिक क्षेत्र में बाल आ जाते हैं। हार्मोन एवं गौण लैंगिक लक्षण। लड़कों में पौरुष हार्मोन अथवा टेस्टोस्टेरोन का स्रावण होने के कारण गौण लैंगिक लक्षण दिखाई देने लगते हैं। लड़कियों में स्त्री हार्मोन अथवा एस्ट्रोजन के उत्पादन के साथ परिवर्तन आते हैं। किशोरावस्था में होने वाले परिवर्तन हार्मोन द्वारा नियंत्रित होते हैं। हार्मोन रासायनिक पदार्थ हैं। यह अंतःस्रावी ग्रंथियों अथवा अंतःस्रावी तंत्र द्वारा स्रावित किए जाते हैं। यौवन आरंभ के साथ ही वृषण पौरुष हार्मोन अथवा टेस्टोस्टेरोन का स्रावण प्रारंभ कर देता है। यह लड़कों में परिवर्तनों का कारक है, जिनके बारे में आपने अभी-अभी पढ़ा है। उदाहरण के लिए चेहरे पर बालों का आना। लड़कियों में यौवनारंभ के साथ ही अंडाशय स्त्री हार्मोन अथवा एस्ट्रोजन उत्पादित करना प्रारंभ कर देता है। इन हार्मोनों के उत्पादन का नियंत्रण एक अन्य हार्मोन द्वारा किया जाता है, जो पीयूष ग्रंथि अथवा पिट्यूटरी ग्रंथि द्वारा स्रावित किया जाता है। अंतःस्रावी ग्रंथियां हार्मोन रुधिर प्रवाह में स्रावित करती हैं, जिससे वह शरीर के विशिष्ट भाग अथवा लक्ष्य स्थल तक पहुंच सकें। लक्ष्य स्थल हार्मोन के प्रति अनुक्रिया करता है। हमारे शरीर में अनेक अंतःस्रावी ग्रंथियां हैं। वृषण एवं अंडाशय लैंगिक हार्मोन स्रावित करते हैं।
जनन प्रकार्य प्रारंभ करने में हार्मोन की भूमिका। लैंगिक हार्मोन पीयूष ग्रंथि द्वारा स्रावित हार्मोन के नियंत्रण में होते हैं, जो निम्नलिखित अनुसार दर्शाया गया है। पीयूष ग्रंथि से स्रावित हार्मोन जननांगों को टेस्टोस्टेरोन पुरुष में तथा एस्ट्रोजन स्त्रियों में स्रावित करने के लिए उद्दीपित करता है। रुधिर प्रवाह में स्रावित किया जाता है तथा शरीर के विभिन्न भागों लक्ष्य स्थल तक पहुंचता है। यौवनारंभ के समय शरीर में परिवर्तनों को उद्दीपित करता है। कीट एवं मेंढक में जीवन चक्र पूर्ण करने में हार्मोन का योगदान। आप रेशम के कीट एवं मेंढक के जीवन चक्र के विषय में तो पढ़ ही चुके हैं। टैडपोल को वयस्क मेंढक बनने के लिए अनेक चरणों से गुजरना पड़ता है। लार्वा से वयस्क बनने के इस परिवर्तन को कायांतरण कहते हैं। कीटों में कायांतरण का नियंत्रण कीट हार्मोन द्वारा होता है। मेंढक में थायराइड द्वारा स्रावित हार्मोन थायरोक्सिन इसका नियमन करता है। थायरोक्सिन के उत्पादन के लिए जल में आयोडीन की उपस्थिति आवश्यक है। यदि जल में जिसमें टैडपोल वृद्धि कर रहे हैं पर्याप्त मात्रा में आयोडीन नहीं है तो टैडपोल वयस्क मेंढक में परिवर्धित नहीं हो सकते। मानव में जनन काल की अवधि। आओ बच्चों, अब हम मानव में जनन काल के समय के बारे में जानें। जनन काल दो शब्दों से बना है, जनन अर्थात प्रजनन और काल अर्थात समय। इसका अर्थ है कि मानव केवल कुछ समय के लिए ही प्रजनन कर सकते हैं। पुरुष सदैव जनन कर सकते हैं, लेकिन स्त्री सदैव जनन नहीं कर सकती। इसका कारण है कि अंडाणु उत्सर्जन अंडाशयों में एक अंडाणु परिपक्व होता है। इसका कारण है कि अंडाणु उत्सर्जन अंडाशयों में एक अंडाणु परिपक्व होता है और उत्सर्जित होता है। यौवन आरंभ में अंडाणु परिपक्व होने लगते हैं और उत्सर्जित होते हैं और एक समय पश्चात उत्सर्जित होने बंद हो जाते हैं। इसको जनन काल अथवा मासिक चक्र कहते हैं। इसकी शुरुआत को रजोदर्शन कहते हैं। ये यौवनारंभ में होता है, लगभग 10 से 12 वर्ष की आयु में।
और इस काल के अंत को रजोनिवृत्ति कहते हैं। लगभग 45 से 50 की आयु में मासिक चक्र बंद हो जाता है। अंडाशय में एक अंडाणु परिपक्व होता है और लगभग 28 से 30 दिनों के समय बाद किसी एक अंडाशय द्वारा अंडाणु उत्सर्जित होता है। इस अवधि के दौरान गर्भाशय की दीवार मोटी हो जाती है, जिससे वह अंडाणु के निषेचन के पश्चात युग्मनज को ग्रहण कर सके, जिसके फलस्वरूप गर्भधारण होता है। यदि अंडाणु का निषेचन नहीं हो पाता, तब उस स्थिति में अंडाणु तथा गर्भाशय का मोटा स्तर उसकी रुधिर वाहिकाओं सहित निस्तारित हो जाता है। इससे स्त्रियों में रक्तस्राव होता है, जिसे ऋतुस्राव अथवा रजोधर्म कहते हैं। यह लगभग 28 से 30 दिन में एक बार होता है। यह ऋतुस्राव लगभग 4 से 5 दिन तक चलता है। संतति का लिंग निर्धारण किस प्रकार होता है, अर्थात लड़का होगा या लड़की? सभी मनुष्यों की कोशिकाओं के केंद्रक में 23 जोड़े गुणसूत्र पाए जाते हैं। इनमें से दो गुणसूत्र लिंग सूत्र हैं, जिन्हें X एवं Y कहते हैं। स्त्री में दो X गुणसूत्र होते हैं, जबकि पुरुष में एक X तथा एक Y गुणसूत्र होता है। अनिषेचित अंडाणु में सदा एक X गुणसूत्र होता है। जब X गुणसूत्र वाला शुक्राणु अंडाणु को निषेचित करता है तो युग्मनज में दो X गुणसूत्र होंगे तथा वह मादा शिशु में विकसित होता है। यदि अंडाणु को निषेचित करने वाले शुक्राणु में Y गुणसूत्र है तो युग्मनज नर शिशु में विकसित होता है। लिंग हार्मोन के अतिरिक्त अन्य हार्मोन। हमारे शरीर में पीयूष ग्रंथि, वृषण एवं अंडाशय के अतिरिक्त थायराइड, अग्न्याशय एवं एड्रिनल ग्रंथियां भी हैं। गॉइटर नामक व्याधि थायराइड ग्रंथि का रोग है। इस रोग में थायराइड ग्रंथि थायरॉक्सिन हार्मोन का उत्पादन नहीं कर पाती है। अग्न्याशय एक हार्मोन इंसुलिन का स्रावण करता है, जो कि हमारे शरीर में ग्लूकोज की मात्रा को नियंत्रित करता है। यदि अग्न्याशय इंसुलिन हार्मोन का उत्पादन पर्याप्त मात्रा में नहीं करता तो इससे मधुमेह रोग हो जाता है।
एड्रीनल ग्रंथि ऐसे हार्मोन स्रावित करती है जो रुधिर में नमक की मात्रा को संतुलित करता है। एड्रीनल एड्रीनेलिन नामक हार्मोन का स्रावण भी करती है। एड्रीनेलिन क्रोध, चिंता एवं उत्तेजना की अवस्था में तनाव के संयोजन का कार्य करता है। थायराइड एवं एड्रीनल ग्रंथि पीयूष ग्रंथि द्वारा स्रावित हार्मोन के माध्यम से प्राप्त आदेश के अनुसार ही अपने हार्मोन का स्रावण करती है। पीयूष ग्रंथि वृद्धि हार्मोन भी स्रावित करती है, जो व्यक्ति की सामान्य वृद्धि के लिए आवश्यक है। हार्मोन का स्रावण सही न होने के कारण होने वाले रोग, इसे हम एक टेबल की सहायता से पढ़ेंगे। ग्रंथि, हार्मोन, हार्मोन का स्रावण सही न होने के कारण होने वाले रोग। तो सबसे पहले हम थायराइड ग्रंथि के बारे में जानेंगे। थायराइड ग्रंथि से जो हार्मोन निकलता है उसका नाम है थायरॉक्सिन, और थायराइड ग्रंथि के ठीक तरीके से काम ना करने के कारण जो रोग होता है वह है गॉइटर। हमारी अगली ग्रंथि है अग्न्याशय। अग्न्याशय से जो हार्मोन निकलता है वह है इंसुलिन, और इंसुलिन का पर्याप्त स्रावण ना होने के कारण जो रोग होता है वह है मधुमेह। हमारी अगली ग्रंथि है एड्रीनल। एड्रीनल से निकलने वाला हार्मोन है एड्रीनालिन, और एड्रीनल हार्मोन का सही स्रावण ना होने के कारण जो रोग होता है वह है शरीर में तनाव। जननात्मक स्वास्थ्य, किशोर की पोषण आवश्यकताएं, व्यक्तिगत स्वच्छता, शारीरिक व्यायाम, नशीली दवाओं, ड्रग्स का निषेध करें। किशोर की पोषण आवश्यकताएं। संतुलित आहार का अर्थ है भोजन में प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स, वसा, प्रोटीन एवं खनिज का पर्याप्त मात्रा में होना। हमारा भारतीय भोजन जिसमें रोटी, चावल, दाल एवं सब्जियां होती हैं, एक संतुलित आहार है। व्यक्तिगत स्वच्छता, प्रत्येक व्यक्ति को प्रतिदिन एक बार स्नान अवश्य करना चाहिए। शरीर के सभी भागों को स्नान करते समय भली प्रकार धोकर रखना चाहिए। यदि सफाई नहीं रखी गई तो जीवाणु संक्रमण होने का खतरा रहता है। शारीरिक व्यायाम, सभी युवा, किशोर, लड़के एवं लड़कियों को ताज़ी हवा में टहलना, व्यायाम करना एवं बाहर खेलना चाहिए। इससे शरीर चुस्त एवं स्वस्थ रहता है।
नशीली दवाओं, ड्रग्स का निषेध करें। ड्रग्स एक नशीले पदार्थ हैं जिनकी लत पड़ जाती है। यदि आप इन्हें एक बार लेते हैं तो आपको इन्हें बार-बार लेने की इच्छा होती है। यह स्वास्थ्य एवं खुशी दोनों को ही बर्बाद कर देते हैं। दोहराई। यौवन आरंभ होने पर व्यक्ति जनन के सक्षम हो जाता है। यौवन आरंभ का प्रारंभ होने पर जनन अंगों में वृद्धि होती है। किशोर अवस्था में लंबाई में वृद्धि होती है। यौवनारंभ एवं जनन अंगों का परिपक्व होना हार्मोनों द्वारा नियंत्रित होता है। हार्मोन अंतःस्रावी ग्रंथियों द्वारा स्रावित पदार्थ हैं जो रुधिर में सीधे पहुंचते हैं। टेस्टोस्टेरोन नर हार्मोन है तथा एस्ट्रोजन मादा हार्मोन है। अजन्मे शिशु का लिंग निर्धारण इस बात पर निर्भर करता है कि युग्मनज में XX गुणसूत्र है अथवा XY गुणसूत्र। किशोर अवस्था में एड्स जैसी बीमारियां जो कि HIV नामक खतरनाक विषाणु द्वारा होती हैं, से बचकर रहना चाहिए। बच्चों, अब मैं आपसे कुछ रिक्त स्थान पूछूंगी। उम्मीद है कि आपको इनके जवाब आते ही होंगे। मेरा पहला प्रश्न, एड्रीनल ग्रंथि द्वारा निर्मोचित हार्मोन का नाम बताएं। तो इसका सही जवाब है एड्रीनलिन। मेरा दूसरा प्रश्न, यदि शिशु में XY गुणसूत्र हैं तो शिशु का लिंग क्या होगा? इसका उत्तर है नर। मेरा अगला प्रश्न, अंडाणु और शुक्राणु का संयोजन डैश कहलाता है। इसका उत्तर है निषेचन। मिलान करो। थायराइड, एड्रीनल, अग्न्याशय, पीयूष। थायराइड का सही जवाब है थायरॉक्सिन, एड्रीनल का सही जवाब है एड्रीनालिन, अग्न्याशय का सही जवाब है इंसुलिन और पीयूष का सही जवाब है वृद्धि हार्मोन। इसी के साथ हमारा ये अध्याय यहीं समाप्त होता है। आशा करती हूँ कि आप सभी को यह पाठ अच्छी तरह समझ आया होगा। बच्चों, तंदुरुस्त रहें, पढ़ते रहें और बढ़ते रहें। धन्यवाद।